जय हिंद, नमस्कार, क्या हालचाल। मेरा नाम है KRISH और आप सभी का स्वागत है इस प्यारे से चैनल के ऊपर। आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे टॉपिक CYBER SECURITY। ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है ssb lecturette point of view से, साथ ही में नॉलेज के लिए। जैसा कि टेक्नोलॉजी बढ़ता ही जा रहा है, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया, आईटी सेक्टर इतना डेवलप हो रहा है, तो ये जो CYBER SECURITY टॉपिक है इसको जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो में हम काफ़ी फैक्ट और साथ ही पॉइंट को कवर करेंगे। आप वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो आप क्लियर हो जाएंगे, CYBER SECURITY टॉपिक से रिलेटेड सारे डाउट आपके क्लियर हो जाने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हम शुरू करते हैं अपने पहले स्लाइड पे आपको लेके चलते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे और समझेंगे कि डिफिनेशन क्या है CYBER SECURITY का, और इस पॉइंट को आप कहीं लिख भी लें क्योंकि यही एक एग्जैक्ट डिफिनेशन और एग्जैक्ट तरीका होगा इसका, इसको एक्सप्लेन करने का। तो साथियों, CYBER SECURITY और information security involves the practice of protecting computer system, network and data from theft, damage or unauthorized access. In an era where our lives are intertwined with technology, ensuring the security of our digital assets is paramount. साथियों, अगर साधारण भाषा में बात करें तो CYBER SECURITY को हम इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी भी कहते हैं, और यहाँ पे जो हम प्रोटेक्ट करते हैं अपने सिस्टम को, अपने नेटवर्क को, डाटा को, उसी को कहते हैं CYBER SECURITY। तो किस चीज़ से हम यहाँ प्रोटेक्ट करते हैं? तो जो अनऑथराइज्ड एक्सेस होते हैं, जैसे कुछ एक्सेस कर लेते हैं फिर हैक कर लेते हैं, तो वो चीज़ें ना हो, उस चीज़ों को प्रोटेक्ट करने की जो टेक्निक है that is cyber security। I hope कि ये जो आपका पॉइंट है क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो हम आपको लेके चलते हैं अपने अगले स्लाइड पे। ठीक है, तो साथियों, वाई CYBER SECURITY मैटर्स, मतलब क्या ज़रूरत पड़ा इसका, क्यों, क्या मैटर पड़ा। ठीक है, तो प्रोटेक्टिंग पर्सनल इन्फॉर्मेशन। साथियों, आज की डेट पे हम व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम इतनी चीज़ें चला रहे हैं, है ना। तो उन सब चीज़ों से जो बचने के तरीके होंगे, कैसे अपनी जो डाटा है, अपनी जो प्राइवेसी है उसको संभाल सके। तो in the digital age we share a plethora of personal information online, यानी कि आज के टाइम पे हम अपना जो सभी चीज़ें हैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन को हम ऑनलाइन शेयर करते हैं। अगर आप स्नैपचैट की बात करें तो आप हर पल का इन्फॉर्मेशन आप वहाँ शेयर कर रहे हो कि आप कहाँ हो, क्या कर रहे हो, इंस्टाग्राम पे शेयर कर रहे हो, लोकेशन शेयर कर रहे हो। तो यहाँ पे जो है CYBER SECURITY एक सेफ गार्ड का काम करेगा। This information from falling the wrong hand, कि कहीं गलत हाथों में ना चला जाए, और आपकी आइडेंटिटी को भी संभाल के रखेगा, कोई अनऑथराइज्ड एक्सेस ना कर सके। प्रिजर्विंग फाइनेंशियल सिक्योरिटी। साथियों, आज की डेट पे कैश बहुत कम लोग यूज कर रहे हैं, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, सभी चीज़ों को। तो online banking, shopping and financial transaction ये रूटीन बन चुका है, डेली रूटीन बन चुका है। तो cyber security measures are essential to safeguard our financial information, preventing fraud activities and unauthorised transaction. ठीक है, CYBER SECURITY ही होगा यहाँ पे जो आपको आपकी जितनी भी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन है जो आप बैंकिंग करते हो ऑनलाइन, उन सब चीज़ों से आपको बचा के रखेगा और कोई भी अनऑथराइज ट्रांजैक्शन नहीं होगा। तो ये CYBER SECURITY का पूरा काम होगा, ठीक है। I hope कि ये पॉइंट भी क्लियर होगा। ठीक, इसी पॉइंट में यानी साइबर मैटर में ही अगर और भी हम देखें तो सेक्योरिंग बिजनेस एंड ऑर्गेनाइजेशन, तो आज की आज की डेट पे काफ़ी वेबसाइट, काफ़ी कोचिंग्स ऑनलाइन रन कर रही हैं, तो कुछ गलत एक्सेस ना हो जाए, गलत फ्रॉड ना हो जाए आपके साथ, छोटी मोटी चीज़ें ना है ना, बहुत बड़ी चीज़ें क्रिएट हो जाती हैं बाद में, काफ़ी फ्रॉड आपको सुनने में भी आ रहा होगा। तो इस तरह जब आप पॉइंट टू पॉइंट बोलोगे कहीं पे भी लेक्चरेट टाइम में या कहीं पे भी, तो बहुत अच्छा लगता है, है ना। तो ये पॉइंट आप ज़रूर ऐड करना कि बिजनेस और organisation point. For business, cyber security is a safeguard against data breaches that could lead to financial losses, damage to reputation and compromise of sensitive information. आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उसको संभाल के रखेगा। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की जो है सोशल मीडिया अगर आप हैक कर लेते हो तो उसका इमेज है ना पूरा आप ख़राब कर सकते हो, आपके पास एक्सेस हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें ना हो, इसलिए CYBER SECURITY मैटर करता है, ठीक है। इसके बाद साथियों नेशनल सिक्योरिटी कंसर्न, देखो गवर्नमेंट ने जो है यहाँ पे वर्ल्ड वाइड रिकॉग्नाइज किया है the critical role of cyber security. हम सबको पता है बहुत ही क्रिटिकल और बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्रूशियल रोल है यहाँ पे CYBER SECURITY का। In protecting national interest, cyber attacks can disrupt critical infrastructure and compromise sensitive government information. साथियों ये जो CYBER SECURITY है ना, ये पूरा आप आज की डेट पे एक एक्ट बन चुका है। सोचो एक टाइम था है ना, वॉर्स होते थे, अभी साइबर वॉर्स होते हैं, इस पे भी एक्ट है, रूल्स एंड रेगुलेशंस है। अभी हाल ही में आईफोन के साथ जो हुआ है, है ना, एप्पल में सभी के फ़ोन पे मैसेज आ गया था, आपको याद होगा कि फ्रॉड हुआ है आपके साथ ये वो। तो वो सब चीज़ों से बचने के लिए CYBER SECURITY काम कर रहा होगा। साथ ही कोई भी चीज़ें आपके साथ गलत ना हो जाए, गलत डाटा आपके पास ना पहुंच जाए, इन सब चीज़ों को ध्यान दे रहा होगा, इन सब चीज़ों से आपको बचाएगा cyber security. Clear, simple, just you have to not like कि पूरा आप ये चीज़ें बोलो गवर्नमेंट वर्ल्ड वाइड रिकॉर्ड, नहीं, आपको बस पॉइंट ऐड करना है, तो आपके दिमाग में ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए कि नेशनल सिक्योरिटी कंसर्न भी होता है CYBER SECURITY में, ठीक है, सिंपल। तो ये तो हमने अभी तक समझा कि CYBER SECURITY होता क्या है और CYBER SECURITY क्यों ज़रूरी है, ठीक है, किस किस चीज़ों से ये बचा रहा होगा हम सबको। अब यहाँ पे थोड़ा सा अपने लेक्चरेट टाइम में ना थोड़ी सी ये सब चीज़ें दिमाग में ऑटोमेटिक आ जाती है अगर पॉइंट टू पॉइंट आप चीज़ों को रिलेट करके समझो। तो अभी हमने जान लिया क्या होता है, क्यों ज़रूरी है। अब हम समझते हैं कि ये जो होते हैं, जो हमारे साथ फ्रॉड होते हैं, उसका क्या नाम है, क्यों होता है और किस ज़रिए होता है, ठीक है। तो साथियों मलवेयर यानी कि जो ऐसे मल मतलब गंदगी होता है ना, ठीक है, तो उससे आप समझ सकते हो मलिशियस सॉफ्टवेयर यानी कि जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनकी वजह से हमारे सिस्टम हैक्ड हो जाते हैं, उनकी वजह से होता है। उसमें बेसिकली होता है क्या, वायरस होता है, रैनसमवेयर होता है, ये सब वर्ड आपको याद होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट। यहाँ पे आपका जो है इंप्रेशन बहुत तगड़ा हो जाएगा इन सब चीज़ों से। इन सब चीज़ों की वजह से ही infect our device and compromise data integrity. Regular antivirus updates are crucial, ठीक है। तो ये तो हो गया कि कैसे होता है, मलिशियस सॉफ्टवेयर की वजह से होता है, ठीक है। तो रेगुलर एंटीवायरस अपडेट करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा, सब सही रहेगा। तो ये एक पॉइंट आप बोल सकते हो। इसके बाद फिशिंग अटैक्स, देखो cyber criminals often use deceptive emails और message to trick individual into revealing sensitive information, ठीक है। Vigilance and scepticism are key in identifying and avoiding phishing attempts, ठीक है। देखो जो फिशिंग अटैक होता है ना, यानी कि छोटे छोटे जैसे छोटी छोटी चीज़ों का अटैक होता है कि आपको ईमेल आएगा कि सर आपको ये लकी ड्रॉ हो गया है, या तो ये हो गया है, वो हो गया है, तो ये सब चीज़ें ना हो तो ईमेल एक ऑफिशियल चीज़ है, है ना। लोग जो है गूगल के जो सबसे ज़्यादा ट्रस्ट में चीज़ आता है वो ईमेल होता है। हम कुछ भी चीज़ भेज रहे होते हैं ईमेल के थ्रू भेज रहे होते हैं, गवर्नमेंट कुछ हमें बताना चाहता है तो ईमेल के थ्रू बताता है। तो ईमेल पे हम सब इतना ट्रस्ट करते हैं, तो ईमेल को भी प्रॉपर इन सब चीज़ों से बचाए रखने के लिए हम सबको ईमेल बहुत ही सेफ माना जाता है। हम लोगों के दिमाग में ट्रस्ट बना होता है ईमेल के ऊपर, ठीक। कभी भी आप पासवर्ड रखते हो फ़ोन में कहीं पे भी तो वीक पासवर्ड मत रखो कि सिंपल नहीं मैंने वन टू थ्री फोर, तो already the hacker are very, है ना, बहुत एक्सपर्ट होते हैं वो इन सब चीज़ों में। तो आप सिंपल रखोगे तो तुरंत आप फ्रॉड के शिकार हो जाओगे। कुछ स्पेशल कैरेक्टर यूज कर लो, थोड़ा सा है ना नंबर्स यूज कर लो, कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड रखो उसको। पासवर्ड कभी भी सिंपल मत रखो। आप वाईफाई कहीं भी यूज कर लेते हो, अभी तो बीच में हुआ था ना कि आप कभी ओपन वाईफाई यूज करते हो रेलवे या कहीं ओपन पे, तो थोड़ा उसको संभल के आप मैक्सिमम कोशिश करो कि मत यूज करो, है ना। वहाँ पे जो हैकर्स होते हैं मोर एक्टिव देन नॉर्मली, है ना, तो इसलिए आपको वाईफाई कभी भी सिक्योर्ड वाला यूज करें, ना कि अनसिक्योर्ड चीज़ों को यूज करें। Using public wifi without proper security measures exposes us to potential threat, है ना। आपके साथ वहाँ पे फ्रॉड हो सकता है, आपके मोबाइल वहाँ पे हैक किए जा सकते हैं, तो अवॉइड करना है आपको, ठीक है, अनसिक्योर्ड नेटवर्क को एक्सेस करने से, सिंपल। इसके बाद साथियों, ठीक है, थोड़ा सा और पॉइंट समझ लो, ठीक है। तो CYBER SECURITY से रिलेटेड सारी चीज़ें आपके माइंड में तो क्लियर हो जानी है, तो कोई जल्दी नहीं है, आराम से एक एक चीज़ को हम समझेंगे, ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट समझेंगे।
तो कैसे CYBER SECURITY से बचें हम, ठीक है। कभी भी आप किसी टॉपिक पे बोलते हो तो क्या होता है, क्यों होता है, क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, कैसे सॉल्व होती है, उसके बाद कैसे उसका कंक्लूज़न में हम बोलते हैं ना कि क्या सॉल्यूशन है, ठीक है। पॉल्यूशन है तो यार पेड़ लगाओ, पेड़ मत काटो, है ना। तो उसी तरह CYBER SECURITY बहुत फ्रॉड कर रहा है, तो कैसे इन सब चीज़ों से बचे, इस पर भी तो बात करेंगे। तो देखो यार, सबसे पहले तो आपको रेगुलर अपडेट्स रखने होंगे, ठीक है। रेगुलर अपडेट करना है, क्या अपडेट करना है तो एंटीवायरस अपडेट करना है बेसिकली, है ना। मोब-, जो ऐप आप रखते हो अपडेटेड है कि नहीं, हर जगह आप अलाउ कर देते हो, परमिशन अलाउ अलाउ, तो पहले रुको, ठीक है। टर्म एंड कंडीशन हम तो पढ़ते ही नहीं हैं, ठीक है। टर्म एंड कंडीशन आपको पढ़ना है, एक एक पॉइंट आपको पढ़ना होगा, तभी आप उसको एक्सेस दो। क्योंकि समझो यार, आपकी एक छोटी सी गलती है ना सर, बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, ठीक है। सिंपल पासवर्ड मैंने अभी प्रॉपर आपको बताया कि कभी भी यार सर आप आसान पासवर्ड ना रखो, है ना, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड पासवर्ड रखोगे तो, यूनिक पासवर्ड रखोगे तो वो ज़्यादा सेफ होगा। देखो यार, अवेयरनेस एंड एजुकेशन, कभी भी चीज़ों को जब हम करते हैं तो CYBER SECURITY, ठीक है, आपके दिमाग में होना चाहिए। CYBER SECURITY ये नहीं कि कोई इंसान है ऑटोमेटिकली आके आपको कर लेगा। CYBER SECURITY is just like कि आपको बचा बता सकता है कि सर आपको जैसे है ना कोई इलीगल या कुछ इधर उधर के ऐप जब डाउनलोड करते होगे तो बोलता होगा this may cause your harmful, आपके फ़ोन को इफेक्ट कर सकता है, फिर भी हम करते हैं, है ना सर। तो उन सब चीज़ों से बचना है हमें, रेगुलरली अपने आप को एजुकेट करना उस फील्ड में, क्या रिस्क है, सेफ ऑनलाइन प्रैक्टिस, कहाँ कौन सी साइट पे जा रहे हैं, उस साइट के बारे में समझो, उसके बारे में एक एक नॉलेज, अवेयर रहो, है ना, एजुकेट रहो उस फील्ड को लेकर। कोई भी डाटा है तो आपके पास उस डाटा का, अगर डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपकी लाइफ के लिए सर, तो उसका बैकअप भी आप रखो। आप ट्रस्ट करो किसी भी ऐप पे, बिल्कुल ट्रस्ट करो, बहुत अच्छी बात है, बट उसका बैकअप भी रख लो, है ना। आप जैसे नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं ना, फ़ोटो होता है मोबाइल में, फ़ोटो होता है तो उसको हम ईमेल पे सेव कर लेते हैं, ड्राइव पे सेव कर लेते हैं, गूगल फ़ोटोज़ पे सेव कर लेते हैं। तो यही होता है बैकअप कि हाँ मेरे गैलरी से हो गया, फ़ोन मेरा फॉर्मेट भी हो गया, तो मेरे ईमेल पे मेरा फ़ोटो सेफ है, सिंपल। प्राइवेसी भी है आपका और वहाँ फ़ोटो सेव भी है, सिंपल। इसी तरह आपको अपनी चीज़ें करनी है। तो यार देखो, मैंने पूरा इस टॉपिक में है ना सर अच्छे से एक एक पॉइंट CYBER SECURITY के बारे में किया है, हमने साथ में सीखा, आपने भी सीखा, हमने भी सीखा। अभी यार कंक्लूज़न की बात करें, अगर हम सिंपल भाषा में कंक्लूड कर देते हैं इस पूरे टॉपिक को, CYBER SECURITY को, तो हमने क्या सीखा, क्या समझा। तो देखो, cyber security is a collective responsibility, ठीक है। कलेक्टिव मतलब एक ग्रुप की होगी CYBER SECURITY। मैंने बोला ना कि कोई इंसान तो होगा नहीं, हमें भी अवेयर रहना होगा, यानी कि एक एक यूनिट, एक एक इकाई, छोटी से छोटी सेक्शन भी मैटर करेगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है by implementing these best practice, जो अभी हमें पीछे हमने बात की उन सब प्रैक्टिस को अगर आप प्रॉपर करते हो, स्टेइंग विजिलेंट, आप सतर्क रहते हो, है ना, तो we can create a safer digital environment, बहुत सेफर है ना, बहुत सेफ, सुरक्षित एकदम है ना डिजिटल इन्वायरमेंट होगा। डिजिटल तो सब हो रहे हैं ना, तो थोड़ा सा अपने आप को सा-, सावधान और सतर्क रखें इस फील्ड में भी, for our self and contribute to a more secure online world. तो इससे क्या होगा, हम खुद तो बचे रहेंगे और हमारा जो ऑनलाइन वर्ल्ड है, एक ऑनलाइन दुनिया बनती जा रही है आज के टाइम पे, तो वो सारी चीज़ें सेफ रहेगी। तो thank you so much sir, अगर आप वीडियो को एंड तक देखे हो तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगर थोड़ी सी भी आपको है ना तो इन्फॉर्मेशन मिला हो इस वीडियो से, तो प्लीज़ यार जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। Thank you very much. जय हिंद, नमस्कार।